आज के वीडियो में जानेंगे MS Excel 2010 के होम टैब के फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत Font,Font size बदलना तथा साथ ही बोल्ड, इटैलिक, underline options के उपयोग के बारे में। हमारे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो की जानकारी के लिए बेल आइकन प्रेस करें। तो अपनी होम टैब ओपन है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फॉन्ट ऑप्शन के बारे में। तो जैसे ये अपना फॉन्ट ऑप्शन है, कैसे काम में आता है? जैसे लास्ट में ये मैथ्स लिखा हुआ है, इसको अपन एक बार हटा देते हैं। इसके बाद वापस आते हैं फॉन्ट ऑप्शन के अंदर। अब पास में देखो ड्रॉप डाउन एरो है, इसके ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। आपके कंप्यूटर में जितने भी फॉन्ट्स हैं वो सारे के सारे नीचे की तरफ शो हो जाएंगे। किसी भी एक फॉन्ट के ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। इसके बाद जो कुछ भी अपन टाइप करेंगे वो जो हमने फॉन्ट चेंज की थी उसके अंतर्गत लिखी जाएगी। तो मैं टाइप कर देता हूँ मैथ्स। देखिए जो पहले अपनी फॉन्ट थी वो अलग है और जो नई वाली फॉन्ट है वो अलग है। अपने जो पहले जो फॉन्ट लिखी हुई थी वैसा करना हो तो क्या करेंगे, इस वर्ड को अपने को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट होने के बाद वापस फॉन्ट के अंदर आते हैं और जो पहले वाली जो फॉन्ट थी, जो कैलिबर थी, उसको अपने को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट होने के बाद जो पहले बाकी जो पहले अपनी फॉन्ट थी उसमें कन्वर्ट हो जाता है। इसके अलावा जो ऊपर वाली रो है, इन वर्ड्स के अपने को फॉन्ट स्टाइल चेंज करनी हो तो कैसे करेंगे, वापस वैसे ही आते हैं सेलेक्ट करने के बाद। अब जैसे जैसे इनके ऊपर लेके आते हैं, देखिए पीछे की तरफ इनकी फॉन्ट स्टाइल चेंज होती जा रही है। किसी भी एक के ऊपर अपने को क्लिक करेंगे वो उसमें कन्वर्ट हो जाएगी। पहले जैसी करनी हो, जैसे अपनी पहले थी कैलिबर फॉन्ट, तो उसमें कन्वर्ट करना हो तो वापस वहीं पे क्लिक करेंगे। वापस फॉन्ट के अंदर आते हैं और कैलिबर के ऊपर क्लिक कर देते हैं, कैलिबर में कन्वर्ट हो जाती है। अगला ऑप्शन है Font size. जैसे हम ये वर्ड्स लिखे हुए हैं, अपने को इन वर्ड्स को बड़ा करना हो तो कैसे करेंगे? तो बड़ा करने के लिए जिस वर्ड को, जिस रो को, जिस कॉलम को अपने को बड़ा करना है उसको अपने को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट होने के बाद पास में देखिए ड्रॉप डाउन एरो है, इसके ऊपर अपने को क्लिक कर देना है। अब जैसे जैसे इनके ऊपर लेके आते हैं वैसे वैसे वर्ड बड़े होते जाते हैं। छोटा करना हो वापस इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, वर्ड्स छोटे होते जाते हैं।
अब इनके अलावा दो और ऑप्शन है, पहला है इंक्रीज Font size और दूसरा है डिक्रीज Font size. इनके ज़रिए भी अपन साइज़ को बढ़ा और घटा सकते हैं। पहला देखिए इंक्रीज Font size. अब जैसे जैसे इनके ऊपर क्लिक करेंगे वैसे वैसे ये वर्ड बढ़ता जाएगा। छोटा करना हो वापस उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये वर्ड छोटा होता जाएगा। अब सभी को करने हैं तो अपने को पूरी की पूरी ऊपर वाले रो को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट होने के बाद वापस इंक्रीज के ऊपर क्लिक करेंगे, बड़ी होती जाएगी। छोटा करना हो डिक्रीज Font size के ऊपर क्लिक करेंगे, छोटी होती जाएगी। नीचे की तरफ आते हैं अगले ऑप्शन की तरफ। अगला ऑप्शन है बोल्ड। बोल्ड क्या काम में आता है? किसी सेल में जो लिखा हुआ जो मैटर है उसको गहरा करना हो, गहरा करने के लिए काम में आता है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले जिस सेल को अपने को बोल्ड करना हो, जिस सेल के अंदर जो मैटर लिखा हुआ है उसको बोल्ड करना हो, पहले उसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद बोल्ड के ऊपर क्लिक करेंगे। या तो अपन बोल्ड के ऊपर क्लिक करके भी कर सकते हैं, या फिर इसके अलावा इसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस बी। जैसे अपन क्लिक करते हैं देखिए वर्ड बोल्ड हो गया है। बाकी सारे वर्ड्स देखिए नॉर्मल है और ये 87 एक थोड़ा सा बोल्ड है, गहरा है। अपने को वापस जैसे नॉर्मल करना हो तो कैसे करेंगे? वापस इसके ऊपर क्लिक करते हैं एंड वापस बोल्ड के ऊपर क्लिक करते हैं, नॉर्मल हो जाएगा। अगला ऑप्शन है Italic. Italic क्या काम में आता है? जो वर्ड अपने नॉर्मल लिखे हुए हैं, और जैसे अपन Italic ऑप्शन का यूज़ करते हैं ये थोड़े से तिरछे हो जाएंगे। कैसे होंगे? हमने सेल को सेलेक्ट किया और Italic के ऊपर क्लिक किया, इसकी भी शॉर्टकट की है कंट्रोल के साथ आई प्रेस करेंगे, वर्ड तिरछे हो जाएंगे। बाकी नॉर्मल वर्ड्स के बजाय तिरछे हो गए। वापस सही करना हो, सही करने के लिए दोबारा इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड Italic के ऊपर क्लिक करते हैं, वापस सही हो जाता है। अगला ऑप्शन है underline. Underline क्या काम में आता है? जैसे सिलेक्टेड सेल्स के नीचे अपने को underline लेके आनी हो, कैसे लेके आएंगे? सबसे पहले उस सेल के ऊपर अपने को क्लिक कर देना है और यू के ऊपर क्लिक कर देंगे, नीचे की तरफ underline आ जाती है। अपने को ये तो अभी नीचे की तरफ एक underline हुई है, अपने को चाहिए कि नीचे की तरफ दो underline मीन्स दो लाइन्स आए, तो कैसे करेंगे? पास में एक एरो है, इस एरो के ऊपर क्लिक करेंगे, दो ऑप्शन है, एक underline एक डबल underline. तो अपने को जैसे ही डबल underline के ऊपर क्लिक करते हैं तो नीचे डबल underline आनी शुरू हो जाती है। हटाना हो, हटाने के लिए क्या करेंगे, वापस वहीं पे क्लिक करेंगे, underline के ऊपर क्लिक करेंगे, अपनी underline हट जाती है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो के प्रति आपके कुछ सुझाव हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।